प्यारे बंधुओं, आज के इस डेट में एक आप लोगों से संवाद साझा करना मैं चाहूँगा। और वह संवाद क्या है, तो वैसे देश मेरा भारत धर्म की धरती रही है, भावनाओं की धरती रही है, और यहाँ लोग अधिकतर अधिकांश क्या कहिएगा किसान पक्ष से ही होते हैं, शाकाहारी पक्ष से ही होते हैं। तो कहने का केंद्र मैं कहाँ केंद्रित करूँ, मोटा मोटी मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, भेड़ियों के समूह में एक भेड़िया आगे होता है, जिसको देख के सारा भेड़ी पीछे पीछे चलता है। मधुमक्खी का झुंड का झुंड उड़ता है, लेकिन उसके आगे भी एक रानी मधुमक्खी होती है, जिसके पीछे सारी मधुमक्खियां उड़ती है। अच्छा, अब हम लोग मानव, हम लोगों में भी एक मरर या एक राजा एक रानी का जरूरी है। क्यों? तो हम लोग सभी बुद्धिजीवी नहीं हैं। क्या हम लोग एक कॉपीराइट दुनिया में जीते हैं। जैसे मान लीजिए हम मानव समाज में ही हैं, उसी समाज में एक कोई बुजुर्ग लोग जब होते हैं, बुद्धिमान लोग जब होते हैं, तो हम अपनी मेहनत नहीं कर उनके भी इशारों पर हम चलते हैं। वैसे हमारे समाज में जो महापुरुष आए वे आज संत के नाम पे जाने जाते हैं। अच्छा ठीक है, तो ये भारत में हमारी एक संत महात्मा ऋषि मुनियों की भी धरती रही है, जो खास करके यही काम किया, समाज को ऊपर उठाने का काम किया। ठीक है, दुनिया की आयु तो बहुत लंबी चौड़ी है, धार्मिक दुनिया की भी उम्र बहुत लंबी चौड़ी है, छोटी नहीं है। और वैसे हमारा देश भी बहुत बड़ा है, देश क्या बड़ा रहा, दुनिया भी बहुत बड़ी है। मोटा मोटी मैं आपको यह कहना चाहूँगा, चौदहवीं सदी को आप मध्ययुग भी कह सकते हैं, भक्ति आंदोलन का भी युग कह सकते हैं। उस समय में संत तो बहुत आए, उनमें एक अग्रणी संत कबीर नाम के भी संत आए। और इनको अग्रणी क्यों हमने कहा आपको कि ये निष्कपट, निश्चल, निस्वार्थ और एक साहसी और बागी संत रहे।
इन्होंने जो कुछ भी करना चाहा किया, लेकिन रास्ते में जितने सारे अवरोध आए सबको इन्होंने तय किया और सहज तय किया। परेशानी तो बहुत आई, लेकिन इन्होंने उसको तय किया। अब आश्चर्य की बात होगी आपको, इनका लालन पालन एक जुलाहे के घर में बचपन बीती, ठीक है। और इनका गुरुद्वार कहाँ था? स्वामी रामानंद के यहाँ। आप यहाँ आप कंट्रोवर्सी अनुभव मत कीजिएगा, सोच सकते हैं। स्वामी रामानंद एक रामानंदी संत थे, पर दोषपूर्ण ब्राह्मणवादी नहीं थे, उनसे परे थे, आत्मज्ञानी संत थे। कबीर ने किनको सेलेक्ट किया? स्वामी जी को। और स्वामी जी के संप्रदाय में दो तीन दो प्रकार का, एक तो ये देखिए लाल चंदन, तीन चंदन, एक हाँ तीन चंदन वो निम्बिका संप्रदाय, निम, निम्बिका संप्रदाय है, निम्बारका संप्रदाय। और ये लोग जो तीन चंदन करते हैं उनका आलोचना उपेक्षा बहुत सारे कबीरपंथी भी कर बैठते हैं, लेकिन उन्हें ये याद नहीं है कि ये भी तो कबीर का ही गुरुद्वार था। ठीक है, कबीर ने उनको गुरु धारण किया। रामानंद स्वामी अंतर्यामी थे बर नामी संसारी, उनको गुरु किन्हा। अच्छा चलिए पंक्ति याद नहीं है। सदगुरु कबीर ने उनको गुरु बनाया, ठीक है, तो गुरु तो बनाया, लेकिन सिद्धांतवाद पे अब जैसे स्टीफन हॉकिंग, अल्बर्ट आइंस्टीन, ये दोनों एक ही परंपरा के दार्शनिक, लेकिन दोनों दार्शनिकों के सामने मतभेद आ गया। दोनों ने अपने सापेक्षवाद के सिद्धांत में अंतर निकाल दिया। कबीर ने उस समय की उपयोगिता क्या समझी, उस आधार पे कबीर ने काम किया। कहा केवल माला टोपी चंदन लगाने से ही भक्ति नहीं होगी। भक्ति के लिए कबीर के कई आयाम हैं। शब्द तो इनके बहुत तेरे हैं, और शब्द भी बहुत तेरे नहीं है, छोटी मोटी। पंद्रह सौ अट्ठासी के बाद का रचित ग्रंथ एक बीजक है, और पंद्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में ही सदगुरु कबीर के बहुत सारे शब्दों को आदि ग्रंथ गुरु गुरु ग्रंथ साहब में संरक्षित कर लिया गया था। तो शब्द तो इनके बहुत हैं, लेकिन किताबें इनकी बहुत कम है। कुछ संतों का संवाद अनुराग सागर के साथ कबीर का है।
इसके बाद के संतों ने बहुत कुछ बनाया, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं है। आजकल तो उपाधि मिलती है, सतहत्तर ठो किताब लिख दीजिए। किताब हमारी अपनी एक भी नहीं है, कुछ तो इधर से लाया, सांख्य दर्शन से लाया, कुछ गीता पर भाष्य किया, कुछ सत्यार्थ प्रकाश पर भाष्य किया, कुछ वेद पर भाष्य किया, कुछ दर्शन पर भाष्य किया, नीचे में दस्तखत हमने अपनी कर ली कि राइटर हम हैं, लेकिन उनकी कुछ नहीं होती है। तो ऐसे बहुतेरे ढेर कबीर के घर में किताबों का नहीं है, बस गिनी चुनी दो तीन चार जो है आपने सुना, ठीक है। अब कबीर के विचारधारा में आप कंफ्यूज कहाँ होते हैं? जैसे मान लीजिए हम लोग छठवीं क्लास में पढ़े थे साहित्य में एक पंक्ति, जिसको मैं फिर आज दोहरा रहा हूँ, और ये आपको पंक्ति दोहराई गई थी दिल्ली के बिल्ली मरान रोड में जगजीवन राम के अध्यक्षता में संपन्न की गई सत्संग में भी ये बातें रखी गई थी। ये बातें महावीर बाबू एक सांसद थे भागलपुर निर्वाचन क्षेत्र के, उन्होंने इस पंक्ति को इंदिरा गांधी के भी पास रखा था, श्रीमती इंदिरा गांधी जी के पास में भी रखा था। हम लोग छठी क्लास में पढ़े थे। कबीर के गब्दोही आदमी ने समझा है, किसने? तो एक जिन्होंने इस पर रिसर्च कर पीएचडी किया है, या तो उसी के समझ में आएगा, या नहीं तो एक बकरी चराने वालों को समझ में आएगा। बीच के मध्यवर्गीय लोगों को कबीर के तब तक अटपट वाणी कबीर की झटपट लखाने को धरफड़ में इसकी वाणी को समझ नहीं पाएंगे। ठीक है, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब सवाय, अब मैं भी भूखा ना रहूं साधु न भूखा जाए। ये पंक्ति केवल कबीरपंथी ही नहीं, आम लोगों को भी यह बात होगा, लेकिन इन पंक्ति का मर्यादा दे नहीं पाया। साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाय, हम इसकी मर्यादा को नहीं दिए। ये किताब की एक कविता है, एक कविता की एक पंक्ति है, इसको पढ़ लीजिए, लेकिन चौकी पे शिक्षा ग्रहण कीजिए, चौका पे, और चौकी पे आके बदल जाइए। इस पंक्ति के मर्यादा को बूझा कौन? George Marx, Karl Marx, Stalin. आज चाइना, रूस, मंगोलिया, जापान इसी शब्दों को सिद्धांत बना के चल रहा है, जिसको आज लेफ्ट विंग्स कम्युनिज्म कहते हैं। है वहाँ गरीबी अमीरी? सुना है आपने झंझट हुई गरीब अमीर के लिए चाइना में? नहीं। क्यों? साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब सब है। भाई पेट भर भोजन की आवश्यकता, तो वहाँ क्या अमीरी गरीबी होगी?
कबीर कबीर एक आवाज रहा, किसका? शोषित पक्षों का। कबीर एक आवाज रहा, किसका? दलित पक्षों का। कबीर ने ऊपर उठाने का प्रयास सबसे पहले किसको किया? समाज के उन पिछड़े वर्गों को। जरा सा सोच सकते हैं, कबीर ने अपने भक्ति तंत्र में आवश्यकता किस बात की समझी? उन्होंने लड़ाई किया किससे? राजाओं से, महाराजाओं से। और मुरीद हो गए इनके, वे इनको झुका नहीं पाए। चूंकि कबीर के पास में एक अनोखा आत्मज्ञान था, एनलाइटमेंट था। आप सोच सकते हैं, कागज कलम छुयो नहीं, मसी गहियो नहीं हाथ, चारों युग की वार्ता मुख ही जाना बात आश्चर्य की बात होगी। आप कहेंगे कि, कि, कि स्कूल की पढ़े लिखे नहीं, ठीक है, पढ़े लिखे नहीं तो चलिए, निरक्षर भी ज्ञानी होते हैं, लेकिन भाषा, एक बार की बात है, आ, कहीं मेरे मुंह से ही दो लाइन अंग्रेजी निकल गई, तो कमेंट्स करने वाले हमसे बहुत सीनियर लोग, पढ़े लिखे लोग थे। रामचंद्र शर्मा जो अभी सुपौल विलियम कॉलेज में प्रोफेसर हैं, हम लोगों से एक आध साल बड़े हैं, तो गांव के थे तो साथी था। कहा शिवन जी आपको मंच पे अंग्रेजी नहीं बोलनी चाहिए। अपनी इज्जत बचाने के लिए हम एक शब्द अंग्रेजी निकाल पाए बीजक से, N E A R near means नज़दीक। आज बसेरा बरी नियरे हो रमैया राम, काल बसेरा बरी दूर। बहाना में एक शब्द मिला कि उस बीजक में अवधि ही नहीं, हिंदी ही नहीं, अरबी ही नहीं, एक अंग्रेजी भी है। ऐसा नहीं, बहुत बड़े विद्वानों ने कहा Kabir is a father of anybody literature. किसी भी भाषाओं के जनक कौन? कबीर। जयंती के बाद अगर मैं कोई एपिसोड बनाऊंगा तो इनके वर्णों का उद्भव, शब्दों का उद्भव, हर चीज़ को मैं ले जाऊंगा आपको वहाँ तक। आज मैं आपको यही तीन मुद्दा जो कबीर की रखी। अब आइए दूसरी मुद्दा। वैसे तो मैं शास्त्रों का ज्ञाता नहीं हूँ और जीवन कमा के खाने के बाद समय भी नहीं है। जो कुछ आपके अगल बगल गांव समाज व्यवस्था में देखते हैं उसी को आप लोगों के सामने हम साझा करते हैं। ये बगल में एक गांव है फुलकाहा, वहाँ से हम लोगों को निमंत्रण आया सत्संग में। तो वहाँ दो ग्रुप के लोग थे। एक ग्रुप था रामायणी संघ, रामायण प्रचार करने वाले, वो भी मिला जुला के घुमा फिरा के हम लोगों को मामा के रिश्ते में लगते थे, मास्टर साहब। अब वो रिटायर नहीं, अब तो उम्र भी गए।
लेकिन कुछ कबीरपंथियों के को देख करके उनको इतना खीझ आया कि माइक पकड़ा मंच पे, कहा, कबीरा कुत्ता राम के मोतियावा के नाम। बड़ी खुशी की बात। भाई, हम लोगों को भी तो बारी आई, कहते हम लोग भी तो मंचाधिकारी थे। आ, बात भी आज की नहीं है, तीस साल पहले की, हम भी जवान थे, खून था। इस बातों को मैं कैसे मानूं? तो संतोष करने की एक बात है कि वहाँ मोतिया नहीं है, मोतिया है। कबीरा कुत्ता राम के मोतिया वा को नाम, ये विषय में नहीं सटाना चाहिए। कबीर एक ऐसा कुत्ता था राम को जो किसी झाड़ और झुरमुट पर मुतता था तो झरझर नहीं राम राम का शब्द होता था, वो मास्टर साहब के कनपट्टी से पसीना चूने लगा। आ, हम भी तो उसी स्कूल के विद्यार्थी रहे थे, हरि बाबू क्लर्क साहब थे, वो हंस पड़े, शिवन तूने बर्दाश्त नहीं किया। चलिए ठीक है, अब मैं कबीर की बात कहता हूँ और इसलिए मैं इस बात को लाया हूँ आपके सामने में। अभी जो इसका आधुनिकीकरण हो चुका है, इसके अंदर जो नास्तिकवाद को घुसा दिया गया है, शायद मैं इसीलिए इस शब्द को लाया हूँ। क्या लाया हूँ? कबीरा कुत्ता राम के मुतियावा के नाम, गले प्रेम की रसरी, जित खींचो तित जाऊँ। कबीर ऐसा पालतू कुत्ता रहा जिनके गले में एक रस्सी लगी हुई है प्रेम की, जित खींचो तित जाऊँ। कौन खींच रहा था इसको? मैं आप लोगों के बीच में रखना चाहता हूं, कौन इसको खींच रहा था? पढ़ाने के लिए, मंच पर भाषण प्रवचन झाड़ने के लिए तो हम लोग बहुत झाड़ देते हैं, और एक ढंग के हम लोग चोर भी हैं। कैसा चोर हैं? लीबिया का प्रधानमंत्री कर्नल गद्दाफी, उसका बड़ा बेटा मुअम्मर गद्दाफी पीएचडी की थी, डॉक्टरेट किया था। अब दो ढाई साल के बाद जब अरब के साहित्य सभा में उसकी किताब गई, उसका लेख गया, तो वहाँ साहित्यकारों ने पकड़ लिया कि तुमने किसी की चोरी की है, ये नकल किया हुआ लिखा है, तुम्हारी अपनी डिग्री नहीं है। अब आप सोच सकते हैं कि मैं एक मजहब खड़ा कर रहा हूँ और उस सिद्धांत को उठा के मैं लाया हूँ अपने नाम पर, जैसे सांख्य दर्शन हो गया, ठीक है। एक रिसर्चर Vast researcher doctor Purushottam Das Agarwal, उन्होंने एक किताब लिखी है कबीर के ऊपर में, अकथ कहानी प्रेम की। उससे मैं कुछ बातों को ले आकर के अपने नाम से एक किताब लिख दिया हूँ। उनकी चर्चा लूँगा तो फिर मेरी क्या विद्या रहेगी, मेरी क्या इज़्ज़त प्रतिष्ठा रहेगी। किताब मैंने पब्लिश किया है, उसका अंग्रेजी अनुवाद मैं करवा रहा हूँ, लेकिन नाम उनका नहीं लेंगे। ऐसा चोरी, बहुत चोरी हुआ है, एक सौ चोरी हम लोगों के नज़र में है। ठीक है, कौन खींच रहा था उसको? कबीरा कुत्ता राम के मुतियावा के नाम, गले प्रेम की रसरी जित खींचो तित जाऊँ। ठीक है, अच्छा, कबीर एक बागी संत नहीं, एक बागी खिलाड़ी भी था। कैसा खिलाड़ी था? वैसे तो कबीर ने एक शब्द में कहा आपको, कर बहिया बल आपनी छार बिरानी आस, जाको आंगन नदिया बहे सो कस मरे प्यास। जिसके अंगने में नदी बह रही हो वह कहे प्यासा है तो ये हंसी वाली बात है। इसके लिए करना क्या होगा? कर बहिया बल आपनी, अपनी उपयोगिता को सिद्ध करो ना जी, तुम मानव न है जी। एक बित का ये मुंडी जो है, इसमें सारे ब्रह्मांड का कंप्यूटर लगा हुआ है। इसमें ब्रह्मांड के जिस भी तार को कनेक्ट करोगे तो यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा। कर बहिया बल आपनी, जरा से इसमें चौकी लगाओ ना, इसको खोदो ना, इसको कोरो ना। यह एक बहुत बड़ा नॉन एक्टिव कंप्यूटर है। अल्बर्ट आइंस्टीन मरा था, आज से चार साल मात्र पहले की बात है। उनके घर में एक उनके हाथों की लिखी चिट्ठी को अमेरिका ने इक्कीस अरब डॉलर में खरीदा। सोच सकते हैं, हाथों से लिखी हुई चिट्ठी इक्कीस अरब डॉलर में आज से मात्र चार साल पहले अमेरिका खरीदा है। और जब उनकी मृत्यु, शायद तीन चार को उनकी मृत्यु हुई थी, पाई के मान पर। पाई जो आप लोगों को मैथ में वृत्त के लिए पढ़ाया जाता है, तो पाई का मान होता है तीन दशमलव चौदह एक पाँच नौ। और आइंस्टीन की मृत्यु भी ठीक इसी समय हुई थी, तीन मा-, मार्च तीसरा महीना, तारीख चौदह और एक बज के उनसठ मिनट में। यही पाई का मान भी होता है तीन दशमलव चौदह एक पाँच नौ। उसके बाद स्टीफन हॉकिंग ने आके सब कुछ तो नहीं बदला, तीन दशमलव चौदह दो आठ पाँच, आप पाँच बिलियन तक ले गया इसको अनुवाद करते करते, इसका सटीक अनुवाद नहीं हो पाया, फैसला नहीं हुआ हल पाई का मान। इसे पाँच दो सात तीन पॉइंट सात अंक का अनुवाद इसके आगे कई बिलियन ट्रिलियन में ले गया है, लेकिन ये हल नहीं हुआ है। इतना बड़ा कंप्यूटर आपके साथ है, इसको खर्चा कीजिए ना। इसलिए हमने कबीर को कहा मदारी, जित खिंचो तित जाओ, यह मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर, अब पीछे पीछे हरि फिरे कहत कबीर कबीर। वही कबीर है जो भागा जा रहा था, अब पीछे से हरि कबीर कबीर चिल्लाता जा रहा था। आप सोच सकते हैं कबीर को परखने के लिए आपको कितने आंखों की जरूरी है। एक आंख से तो नहीं फरियाएगा, दो आंख से भी किसी भी वस्तु का एक ही पहलू को देख पाइएगा। इस दो आंखों से थोड़ी सी मैं ये गिलास है आपके सामने रखता हूँ, तो गिलास का अगला भाग मैं देख रहा हूँ, इसको तो मैं नहीं, मैं नहीं देख रहा हूँ, इसको भी नहीं देख रहा हूँ, इसको भी नहीं देख रहा हूँ, इसको भी नहीं देख रहा हूँ। तो इसको सोर पोर सर्वांग देखने के लिए मुझे चार दुना दो चार, चार दुना आठ आंख चाहिए एक गिलास को देखने के लिए। सीधी सी बात है, देखना एक कला है। अगर देखना कला नहीं होता तो इसके साथ इतना बड़ा फिलोसफी कृष्ण नहीं लगाते। संप्रेक्षण नासिकाग्रंग स्वंग दिशा स्थान अवलोकयनम, देखना। अब तीसरी आंख की आपको आवश्यकता है, तीसरी आंख से देख लीजिएगा जो कुछ भी आप देखना चाहिएगा। तीसरी आंख का इस्तेमाल किया आपको रूस में मैसिंग, उनका नाम ही मैसिंग था। हजार किलोमीटर दूर की कहानी आपको यहाँ बता रहे होते वो। तीसरी आंख का इस्तेमाल मैं नाम क्यों कोट करूं किसी का? तीसरी आंख कहने का अर्थ मेरा ये है, विवेक की आंख। अब एक गधा, ठीक है, गधे पर लेख लिखने के लिए अगर निबंधकार बहाल कर दे तो गधे के रुइया रुइया का वर्णन करके लेख लिख देगा, मैं मानता हूँ। अगर एक बायोलॉजी हो, बायोलॉजिक बायोलॉजिस्ट हो, तो गधे के अंदर में हड्डी बुट्टी कितनी कहाँ कहाँ होती है उसको वह वर्णन कर देगा, लेकिन एक चीज़ छूट जाएगा उसको वर्णन करने से। वह क्या चीज़ है जानते हैं? तो गधा कब लेटता है? गधा भूखे भी लेटता है, भर पेट खा करके भी लेटता है, पानी पी करके भी लेटता है, गुंडा खा के भी लेटता है, घास खा के भी लेटता है, लेकिन क्या खा के कब लेटा इसका फिक्स्ड आइडिया जो धोबी को होगा निबंधकार को नहीं होगा। क्यों? तो धोबी ने उस गधे को प्रयोग में लाया है।
तो उसको जो प्रयोग में लाया है तो उसका छाप तो आपके त्वचा में ना बन गया। तो त्वचा की आंखों से तो ब्रह्मांड को आज तक देखा है। तीसरी आंख कहने का मतलब है वह आपकी आंतरिक आंख, विवेक की आंख। अगर उस आंखों को आप खोल पाएं तो शायद कबीर को समझ लिया जाएगा, अन्यथा यह मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर, अब पीछे पीछे हरि फिरे कहत कबीर कबीर। अब इससे ज़्यादा तो मैं कबीर के मैसेज को नहीं पढ़ा हूँ, नहीं समझ पाया हूँ, और समझने की हमारी हस्ती ही क्या। इस देश में बड़े बड़े विद्वान कहाने वालों, आप विद्वान तो कहाने वालों, और उसके पीछे जो एक चाल होता है। अब राज्यसभा टीवी में हमने पुरुषोत्तम जी के मुंह से सुनी थी, एक अधिकारी है वो और जेएनयू का महामहिम, अपने मुंह से उनकी बात को हम सुना कि उस समय में वो यूपीएससी बोर्ड के हेड थे, तो उनको सरकारी बंगला, सरकारी गाड़ी, सरकारी गार्ड, सरकारी सुरक्षा सब कुछ था। एक मीडिया ट्रायल के लिए उनके यहाँ गया तो कहा, साहब सुनने में आया है ये बंगला, ये गाड़ी, ये घोड़ा, और आप इतने बड़े आदमी और क्या कबीर पे रिसर्च कर रहे हैं। तो पुरुषोत्तम दास भी बेटर पुराना था, अभी भी उनकी धांसू आवाज़ कबीर के गौरव को दुनिया आसमान में भेजता है। काजी तो मैं क्या करूं फिर, मैं अगर मैं गालिब तुम हमने अच्छा किया कि हम गालिब पर नहीं लिख रहे थे, अगर गालिब पर लिखते तो तू भी ये पूछता कि भाई दिन में कई बार दारू पीते हैं, कितना किसका बाकी है, कौन सा आदमी मांगने के लिए आया और घर के किस खिड़की से निकल गया। अब देखिए कंट्रोवर्सी है कबीर के ऊपर में, सैकड़ों साल इसके फिलोसफी को यूनिवर्सिटियों में दबा के रखा, क्या इस पर पढ़ाया जाएगा। लेकिन अगर ये शब्द हीरा है तो जाहुड़ी भी तो जन्मा है इस धरती पे। उन्होंने हीरा को परख परख के उठा के अपने जेब में भी नहीं लिखा है। आत्मज्ञान के हीरे मोती संत बिखेरे गली गली, ले लो रे कोई संत के प्यारे, शोर मचा के गली गली। संत दूसरा नाम है इसका पहाड़, तीसरा नाम है इसका गाछी। इसकी उपमा वृक्षों से दी गई है। वृक्ष कबहु न फल भखै नदी न संचय नीर, तो परमार्थ के कारण साधु ने धरा शरीर। जिस तरह वृक्ष अपना फल अपने नहीं खाता है, अगर वृक्ष को आप लाठी मारोगे तो फल देगा, मार के देखो किसी संतों को भी, वह भी तुमको एक अंतर्ज्ञान दे देगा। चलिए साथियों, आने वाले समय में फिर आप लोगों का जो हो पाएगा मैं।